बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाटसब बॉलिवुट के साथ पर निशाना साधा और लिखा क्या कुछ लोग अपना अवार्ड लॉट आने वाले थे ऐसे में कंगना ने अपनी सफाई देते हुए एक ट्वीट किया और स्वरा को जवाब दिया है आईए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं पूरी रिठेल कुछ समय पहले सुषान सिंग राजपूत के मामले को लेकर एम्स मेडिकल बोर्ड ने अपने अंतिम रिपॉर्ट सीबियाई को सौब दी थी इसके मामले में कथित तौर पर हत्या के अंगल को हारिस कर दिया है डॉक्टर सुधीर गुपता की अधक्षता वाले पैनल ने कहा कि सुषान की मौत आत्महत्या से हुई वहीं कंगना ने एक इंटोव्यू में दावा किया था कि सुषान का मॉर्डर मूवी माफिया की वज़े से हुआ है स्वारा भासकर ने इस खबर पर अपना रियाक्शन देते हुए कंगना रनौत पर निशाना साधा उन्होंने लिखा अब तो CBI और AIMS दोनों ही इस निशकर्स पर पहुँचे हैं कि सुषान सिंग राजपूत का दुखद निधन सुषाइट था कुछ लोग सरकार द्वारा दिये गए पुरसकारों को लोटाने की बात कर रहे थे ना अब कंगना ने स्वरा को जवाब दिया है उन्होंने ट्वीट कर कहा ये है मेरा इंटरव्यू अगर यादाश्ट कमजोर हो तो फिर से देखें अगर मैंने एक भी जूटा या गलत आरोप लगाया हो तो मैं अपने सारे अवार्ड वापस कर दूंगी ये एक छत्रिय का व आत्म हत्या से नहीं हुई बलकि मूवी माफिया ने उनकी हत्या की है कंगना ने ये भी कहा था कि अगर वो अपने दावो को सचसाबित नहीं कर पाएंगी तो वो अपना पदमश्री लौटा देंगी इंटरव्यू में कंगना ने कहा उन्होंने यानि कि मुंबई पुलिस लेकिन इसके बाद मुझे कुछ नहीं मिला, मैं बता रही हूँ, अगर मैंने कुछ भी कहा है, जिसे मैं प्रूव नहीं कर सकती और जो पाब्लिक डोमेन में नहीं है, तो मैं अपना पदमश्री लोटा दूंगी. वेल क्या आपको लगता है कि स्वरा भासकर ने कंगना रनौत के उपर जो कॉमेंट किया है वो सही है या फिर नहीं वेल क्या आपको लगता है कि कंगना की मूवी माफिया वाली बात सही है या फिर उन्हें अपना अवार्ड लॉट आ देना चाहिए कमेंज के जरी हमें जुरून बताईए और ऐसे लिए अपडेट्स के लिए देखते रहें What's Up Bollywood